हेलो थ्री एंड फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और सभी को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से अगर लाइक का बटन दिख रहा है तो उसे दबा देना, शेयर का दिख रहा है तो उसे भी दबा देना, सब्सक्राइब का भी दिख रहा है तो दबाओ यार, और कमेंट में जाकर जो कुछ भी लिखना हो वो तुम लोग का अपना पर्सनल डोमेन है, तुम लोग जो चाहे लिख सकते हो, जो ना चाहे वो भी लिख सकते हो। आते हैं और देखते हैं कि पिछला एपिसोड कैसा था supreme realm का। तुमको क्या लगा मैं भूल गया? अरे ऐसे कैसे। लेकिन उससे पहले बहुत बहुत thank you Sameer Mandal bro for your hundred rupees super chat के लिए। तो भाई का कहना है भाई इसका भी नेक्स्ट पार्ट डाल देना प्लीज, और supreme realm का भी एपिसोड डाल देना। तो भाई हम ट्राई करेंगे कि एक छोटा सा वीडियो हम उसका भी बना दें, क्योंकि अब आपकी डिमांड आई है तो ऐसे मुंह पे पैसा फेंक के मारा है यार, तो अब तो करना पड़ेगा ना यार, क्यों नहीं करेंगे। तो ऐसे यार मारते रहा करो यार पैसा वैसा तुम लोग सुपर चैट, अच्छा लगता है यार पढ़ने में comment वमेंट कि हाँ पैसा वैसा आया है। तो जो पिछला एपिसोड था उसमें देखा था हमने कि जोयान और जो यूली भागे नहीं थे, बल्कि जू कियानताई के साथ फाइट करने लगते हैं। जू कियानताई यहाँ पे काफी तगड़ा बंदा था और झगड़ा भी तगड़ा कर रहा था। चाहे जोयान की कोई बैटल स्किल हो, कोई बैटल टेक्निक हो, जो यूली का कोई भी पावर या अटैक हो, जू कियानताई इतने लाइटली उसे झेल रहा होता है और सॉल्व कर रहा होता है जैसे उसकी नजर में यह कुछ भी ना हो। हालांकि तभी हम देखते हैं कि जो जियो यूली होती है वो भी अपने पोटेंशियल को शो करते हुए कहती है, अगर मेरी power three star immortal god level पर होती या गॉड इमॉर्टल लेवल पर तो मैं तुम्हें मार डालती, लेकिन ये बकवास सी बॉडी ये इस पावर को हैंडल नहीं कर पा रही। हाँ वो खुद को गाली दे रही थी। देन हम देखते हैं कि जो जो यूली के पास जाता है, यहाँ पे फॉर्मेशन को एक्टिवेट करते हुए यूली को उठाते हुए कहता है यूली उठ, भागना है। जोयान की बात को सुनकर यूली आखिरकार यहाँ पे जाग जाती है, जिसके बाद जोयान भाग जाता है। लेकिन जू कियानताई ने जोयान की बॉडी के आर पार एक अटैक कर दिया था। दूसरा जोयान एक चीज तो समझता था कि जू कियानताई यहाँ पे उसे मारना नहीं चाहता था, बल्कि उसकी कोई और इंटेंशन है, और शायद जो इंटेंशन उसकी है वो जोयान जानता भी था कि ताइक्सू हार जाए, जो एम्परर है वो एम्परर की पोजीशन से हट जाए, जू कियानताई फाइव स्टार से सिक्स स्टार पर ब्रेक थ्रू कर ले और वो न्यू ताइक्सू का एम्परर बन जाए और वो ताइक्सू वर्ल्ड को लीड करते हुए सनेक्सी वर्ल्ड को खत्म कर दे। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो अपने लौंडे को एक स्किल देता है और वहां से चला जाता है, क्योंकि इसकी इतनी सारी वाइफें थी, इसे पता नहीं था किस वाली का ये लौंडा है। दूसरा जो जूचा होता है जो कियानताई के जाने के बाद उस बैटल स्किल को चकना चूर कर देता है, क्योंकि वो भी अपने बाप से नफरत करता था। जिसके बाद एपिसोड मैंने वहीं एंड किया था। तो ये जो एपिसोड है जस्ट वहीं से स्टार्ट होता है। तो आओ देखते हैं कि अब इस एपिसोड में क्या होगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि सीन शिफ्ट होता है और एक मिल्की व्हाइट आइज से भरे हुए स्टार पर स्पेस अचानक ही क्रैक होता है और दो लाइट ग्रो होती हैं जो लड़खड़ाती हुई दिख रही होती हैं। जैसे ये अपेयर होती हैं एक फिगर खून की उल्टियां कर देती है और ये जो फिगर होती है, यहाँ बस बर्फ़ पे चलते हुए स्नो व्हाइट आइस को ब्लड रेड कर रही होती है। तभी जो यूली कहती है, फादर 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 क्या आप ठीक हैं? यहाँ पे उसका जो चेहरा होता है एकदम पीला पड़ चुका होता है और उसकी हालत जो यान से बेहतर नहीं लग रही थी, क्योंकि बैटल में जो यूली भी काफ़ी हद तक इंजर्ड हो चुकी थी। तभी दोनों के अपेयर होने के बाद तत्काल आवाज़ आती है, मास्टर जियो, मास्टर क्या आप ठीक हैं? और शिप पर मौजूद लोग जो यहाँ पे वेट कर रहे थे वो सभी लोग यहाँ पर आते हैं और जियान को चिंता के साथ देखने लगते हैं। तभी अचानक इन्हें एक बूम की आवाज़ सुनाई देती है और वो स्टार यानी कि होंगबैंग स्टार जिससे अभी अभी ये लोग भाग कर आए थे, जब वे उस तरफ़ देखते हैं तो वो देख सकते थे कि होंगबैंग स्टार एक डेसोलेट या छोड़ दिए गए या खराब स्टार में बदल चुका था, जो अचानक ही ब्लास्ट हो जाता है। साथ ही आप यहाँ पे फूटते हुए होंगबैंग स्टार को भी देख सकते थे, हालाँकि ये बहुत ज़्यादा दूर था, लेकिन इसका जो डिस्ट्रक्शन था वो साफ़ आँखों से दिखाई दे रहा था। तभी सभी लोग तुरंत ही कहते क्या हमें यहाँ से जाने की ज़रूरत है? ये प्लेस अभी भी इस एनर्जी के इम्पैक्ट के रेडियस में आता है। यहाँ तक इमॉर्टल मॉन्स्टर एसेंट वर्ल्ड के पावरफुल लोग भी यहाँ इंतज़ार कर रहे होते जॉन के किसी भी ऑर्डर का। तभी जॉन कहता है कोई ज़रूरत नहीं, <coughs> वे अब आपका पीछा नहीं करेंगे। और इसके बाद जॉन पालथी मार के बैठ जाता है, अपनी आँखें बंद कर लेता है, क्योंकि जॉन की एनर्जी और ब्लड काफ़ी हद तक बर्बाद हो चुकी थी। जिसके बाद जॉन कहता है सभी ने कड़ी मेहनत की है, इसीलिए अब हम यहीं पे आराम करेंगे, अब मुझे ठीक होने के लिए कुछ टाइम चाहिए। साथ ही जॉन को कभी भी अपनी बॉडी में एनर्जी और ब्लड की इतनी कमी महसूस नहीं हुई थी। वो तुरंत ही ट्रीटमेंट पिल को निकालता है और उन्हें स्वेलो कर लेता है अपनी चोटों से रिकवर होने के लिए। दोस्तों इमॉर्टल मॉन्स्टर एसेंट वर्ल्ड के पचास हजार गॉड इमॉर्टल लेवल के वॉरियर जो यान और जो यूली की तरफ़ रिस्पेक्टेडली देख रहे होते हैं, क्योंकि खतरे का सामना करते हुए जोयान ने उन्हें अंधाधुंध हमला करने नहीं दिया था, बल्कि जितना जल्दी हो सके उन्हें सेफली वहाँ से निकाला था, जबकि वो खुद पीछे रहे थे ताकि बाकी के सभी लोग वहाँ से जा सके, जो कि एक परफेक्ट लीडरशिप क्वालिटी को रिप्रेजेंट करती है। हालाँकि ये फाइट काफी कठिन थी, लेकिन एशियंट इमॉर्टल मॉन्स्टर वर्ल्ड के पचास हजार इमॉर्टल गॉड में से कोई भी नहीं मरा था। ज्यादा से ज्यादा ये लोग सिर्फ इंजर्ड हुए थे। हालाँकि जोयान के ऑर्डर के बिना भी जो लोग अपनी चोटों से उबर चुके होते हैं वो इंजर्ड लोगों की सेफ्टी के लिए बाहर आ जाते हैं और बाकी के लोगों को पीछे की तरफ़ रखा जाता है ताकि वो लोग अपनी चोटों से हील कर पाएं। जिसके बाद जॉन कहता है गॉड इमॉर्टल लेवल, मैं गॉड इमॉर्टल लेवल को ब्रेक थ्रू करना चाहता हूँ। अरे मैं इसे कैसे ब्रेक थ्रू कर सकता हूँ? जो यान के दिल में जो पावर होती है, जो यान उसे लेकर अब सेटिस्फाइड नहीं था, जो यान को और ज्यादा स्ट्रॉन्ग पावर चाहिए थी। जॉन तुरंत ही कहता है ओरिजिन गॉड का क्लोन अब ये काफी नहीं, कम से कम एक पावरफुल ओपोनेंट का सामना करते हो तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि अगर जू कियानताई जैसा कोई ओपोनेंट है तो ये उसके सामने केवल एक खिलौना होगा। ये जिद, ये जुनून जो यान को स्ट्रांग बनने के लिए और ज्यादा मोटिवेट कर रहा होता है। जू कियानताई ने वास्तव में जो पावर दिखाई थी, उसने सेनेक्सी में जो तबाही मचाई थी, उसने क्वीन को जो पकड़ लिया था, ये सभी चीजें जोयान के दिल में ठेस पहुंचा रही होती हैं। जो यान तुरंत ही कहता है क्या वास्तव में इन लोगों ने क्वीन को पकड़ लिया है? यह खबर सच है या गलत? क्या इसे डिवाइन रियलम हार गया?
जॉन के दिमाग में तरह तरह के थॉट चल रहे होते हैं, एक एक करके इमेजेस दिमाग जॉन के दिमाग में चल रही होती हैं, चीख पुकार मची हुई होती है। साथ ही इन्हीं में जो यान देखता है ताइक्सू वॉरियर्स द्वारा अनगिनत लोगों को मारा जा रहा है, उनकी हड्डियां पूरे स्टार में बिखरी हुई है। ताइक्सू वॉरियर स्टार की पूरी लाइफ पावर खींच रहे हैं। जिसके बाद जॉन को एक स्क्रीन पे एक ब्यूटीफुल फिगर दिखाई देती है, जिसके बाद अनगिनत फिगर मेटरॉइड की तरह सीधा ही ताइक्सू वॉरियर्स से लड़ने लगती है, जैसे मानो बैटल स्टार्ट होने वाला हो। जो देखकर जॉन कहता है ये लोग ये ताइक्सू वॉरियर्स के खिलाफ कैसे लड़ सकते हैं। तभी जॉन देखता है कुछ लोग एक साथ मिलकर एक स्ट्रॉन्ग ताइक्सू वॉरियर्स का सिर पकड़ लेते हैं और पांच उंगलियों से ताकत लगाते हुए उसके सिर को कुचल देते हैं। यहाँ पे जॉन की आंखें एकदम कोल्ड होती है, बॉडी से एकदम किलिंग इंटेंट रिलीज हो रही होती है। जॉन तुरंत ही कहता है सीनियर ब्रदर रेनचांग। तभी स्क्रीन अचानक ही सीन शिफ्ट होती है और जॉन को एक और फैमिलियर फिगर दिखाई देती है। जॉन तुरंत ही कहता है सीनियर ब्रदर केयोन लिवियर, सीनियर ब्रदर एफियो। जो यान के दिमाग में एक एक करके ये शक्लें चल रही होती है जो बिल्कुल नहीं बदली थी। जॉन इन्हें लगभग एक्सप्लेन ही नहीं कर पा रहा था, लेकिन एक बात तो कंफर्म की जा सकती थी कि ये सभी लोग स्ट्रांग हो गए हैं। जोयान के लौटने के बाद क्वीन ने जोयान को बताया था कि सभी के सभी सीनियर ब्रदर रिट्रीट में चले गए थे, जिसके बाद जोयान ने कभी भी उन्हें नहीं देखा। लेकिन ऐसा लग रहा था कि उसके पीछे उसके सीनियर ब्रदर जो तैयारी कर रहे थे उनकी पावर इतनी तेजी से बढ़ेगी कि ये जो यान को भी चौंका देगी। साथ ही यहाँ पे जोयान ने देखा था कि कोई स्पेशल और नहीं, वो आसानी से ताइक्सू वॉरियर्स को मार रहे होते हैं। जो देखकर जॉन कहता है मुझे यकीन नहीं कि वो गॉड इमॉर्टल लेवल पर ब्रेक थ्रू कर चुके हैं, लेकिन कम से कम इनमें से सभी की पावर एम्परर इमॉर्टल लेवल के सेवेंथ स्टेप पर तो होनी ही चाहिए, जो कि जोयान के कल्टीवेशन स्पीड के लगभग बराबर थी। अगर ये यूली होता तो जोयान को आखिरकार ये समझ में भी आता, क्योंकि यूली प्लूटो का रेइंकार्नेशन थी और एम्परर तियानजेंग जैसे पावरफुल पर्सन को फॉलो कर रही थी और उसके लिए भी स्ट्रांग होना इतना मुश्किल था, तो फिर ये सीनियर ब्रदर इतनी जल्दी इतने स्ट्रांग कैसे हो सकते हैं? कैसा हो सकता है क्योंकि उसके सभी पिछले आई I मीन mean, सभी सीनियर ब्रदर्स ने अपनी पिछली लाइफ की मेमोरीज को अवेक कर लिया हो। लेकिन फिर भी चाहे कुछ भी हो, ये जो पावर थी अनबिलीवेबल थी। साथ ही सीनियर ब्रदर्स के अलावा जो यान को दो अदर लोगों की प्रेजेंस भी हैरान कर देती है, जो होती है लेजी और डोंग हाई युआन, साथ ही जियानसू और बुजैन। ये चारों जो यान के ओल्ड फ्रेंड थे जिससे जियान बहुत सालों पहले मिला था और उन्हें कई सालों से नहीं देखा था, इसलिए इन्हें भी देखकर जियान थोड़ा सा इमोशनल हो गया होता है। फिर जो यान ने फिफ्थ ब्रदर मेलिंग को देखा था और उसके बगल में एक ब्यूटीफुल फिगर जिसके हाथ में एक लॉन्ग स्वॉर्ड होती है और कपड़े एकदम ग्रीन, उसके बाल एक हेयर पिन से बंधे हुए होते हैं। जो देखकर जॉन कहता है क्या ये भी स्ट्रांग हो गई? आखिरकार जो इमेजेस जॉन देख रहा था वो ना जाने कितने टाइम पहले की थी। जॉन कहता है जब मैं ये चेहरा दोबारा देखता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है जैसे ये सच हो, मैं किसी दूसरी दुनिया में हूँ। कभी कभी मुझे लगता है पास्ट में जो कुछ भी हुआ वो बिल्कुल भी रियल नहीं था।
जॉन ने देखा था कि फाइट के दौरान ताइक्सू वॉरियर्स का लगभग सफाया हो गया था। उसके कई फैमिलियर लोग, सीनियर ब्रदर, ओल्ड फ्रेंड उन्हें देखता है, लेकिन इन सभी लोगों के बीच जोया ने क्वीन को नहीं देखा था। जॉन तुरंत ही कहता, क्वीन क्यों गायब है, वो कहाँ चली गई? आखिरकार क्यों उनकी क्वीन की ब्यूटी और और अट्रैक्टिव बिहेवियर के साथ जॉन को उसे भीड़ में एक नजर में देखने में कैपेबल होना चाहिए था, लेकिन जॉन ने उसे कहीं भी नहीं देखा था। जॉन तुरंत ही कहता, क्या सचमुच क्वीन को पकड़ लिया गया है? क्योंकि जो तस्वीरें सामने आई वो जॉन की इमेजिनेशन के परे थी। साथ ही जॉन ये सोच रहा होता कि ये सभी इमेजेस उसके दिमाग में अचानक आई क्यों? क्या यह वास्तव में क्वीन का ही लास्ट थॉट था या क्वीन द्वारा छोड़ी गई कोई स्ट्रैटेजी थी जॉन के लिए? हालांकि इन दो पॉसिबिलिटीज में से जोयान जिस पर ज्यादा बिलीव कर रहा होता वो होता है कि इनके क्वीन के क्यांजी पवेलियन की ओर से जोयान को दिए गए ये गाइडेंस हो सकता है। हालांकि क्वीन ने कई बार ऐसा कुछ किया, इसलिए जॉन यहाँ पे ज्यादा सरप्राइज भी नहीं होता। जॉन तुरंत कहता, जब मुझे ये पहली बार खबर मिली तो ये क्वीन जून के मेमोरी से मुझे मिली थी, लेकिन अब किसी अननोन कारण के बाद मैं जब से सेनेक्सी में लौटा हूँ मैं क्वीन जून के ऑरे को महसूस नहीं कर पा रहा। ऐसा लग रहा है कि उसकी बॉडी में मेरी छिपी हुई सोल उसकी बॉडी से बाहर निकाल दी गई हो या फिर उसे छिपा दिया गया हो। लेकिन अगर क्वीन वास्तव में अभी भी सेफ है तो उसके लिए कुछ और गाइडेंस तो होने ही चाहिए जो उसने मेरे लिए संभाल कर रखे होंगे। जिसके बाद जोयान की स्पिरिचुअल पावर अचानक ही तितर बितर हो जाती है और जॉन अपनी आंखों को ओपन करता है। जॉन तुरंत ही कहता है, निश्चित तौर पर एक छिपा हुआ ऑरा। जिसके बाद अचानक ही सोचते हुए जॉन रेनबो में बदल जाता है और उड़कर जोयान का हाथ उस जगह पर जाता है जहां एक जेट स्लिप थी। जब जॉन उस जेट स्लिप को देखता है तो उसकी स्पिरिचुअल पावर तुरंत ही उस जेट स्लिप के अंदर जाती है, ये देखने के लिए कि कोई गड़बड़ तो नहीं। और एक बार कंफर्मेशन के बाद जॉन उसे ओपन करके पढ़ता है, मेरे पति प्लीज। और वो जो जेट स्लिप होती है बिखर कर जॉन के सामने तैरने लगती है, जिससे क्वीन की वॉइस आती है और केवल दो ही वर्ड थे, माय डियर हवी। जिसके बाद आगे आवाज आती है, जब आप इस जेट स्लिप को देख रहे होंगे तो पॉसिबिलिटी है कि मेरे साथ कुछ हुआ हो, लेकिन आपको चिंता करने की जरूरत नहीं। अगर मेरा अनुमान सही है तो आपको अभी भी एम्पायर मॉर्टल लेवल के नाइन्थ स्टेप पर होना चाहिए। जो देखकर जॉन कहता है, एकदम सटीक अंदाजा। जॉन यहाँ पे थोड़ा सा हैरान होता है। तभी क्वीन कहती है, लेकिन इतनी पावर भी पर्याप्त नहीं, इसीलिए आपको मेरी तलाश में आने की कोई जरूरत नहीं। आपको तुरंत ही डोंगियन वाइड को छोड़ते हुए माउंटेन सी वर्ल्ड में जाना चाहिए। वहां पे आपको गॉड इमॉर्टल लेवल को ब्रेक थ्रू करने में मदद मिलेगी। जो देखकर जॉन कहता है, माउंटेन सी वर्ल्ड, ताइक्सू ने पहले ही डोंगियन नथिंग को खत्म कर दिया। क्या मुझे वास्तव में सेनेक्सी को छोड़कर कहीं और जाना चाहिए, वो भी कल्टीवेशन के लिए? आखिरकार मुझे और कितनी पावर बढ़ानी है? जॉन की वो चढ़ी हुई होती है। इस टाइम पे जॉन पहले से ही टेंशन में था, लेकिन क्योंकि उसकी ताकत पर्याप्त नहीं, उसे लगा कि पूरी दुनिया कुछ टाइम के लिए रुक रही है। तभी अचानक आवाज आती है, आपको खुद को दोष देने की जरूरत नहीं, ये सब सिर्फ एक डेस्टिनी है।
अनगिनत पॉसिबिलिटीज का अंदाजा लगाया गया है, लेकिन केवल एक ही रिजल्ट है कि रिजल्ट आप बदल सकते हैं। लेकिन शायद फ्यूचर में अब मैं आपका और साथ नहीं दे सकती। जियो यान, हालांकि आप पास्ट लाइफ में गू झोंग सेंग हैं, लेकिन मैं वास्तव में आपको पसंद करती हूँ। लेकिन यह अफसोस की बात है कि मुझे फिर से आपकी वाइफ बनने का मौका नहीं मिला। शायद यही मेरी किस्मत थी। लेकिन एक दिन जब तुम सच में स्ट्रांग हो जाओ, जब तुम काफी मजबूत हो जाओ, बड़े हो जाओ, तो तुम्हें मेरा बदला जरूर लेना चाहिए। लव यू नानफू। इस लेटर के अंत में जोयान को क्वीन ने जो कुछ भी बताया होता है उसे सुनकर जॉन की भौहें चढ़ गई होती हैं, लेकिन जोयान को इस टाइम पे समझ नहीं आ रहा होता कि अब उसे क्या करना चाहिए। जॉन तुरंत ही कहता क्या वास्तव में ताइक्सू सच में इतना स्ट्रांग है? अगर मैं इस बार छोड़ दूंगा तो क्या क्वीन की डेथ हो जाएगी? लेकिन मुझे इसका सामना कैसे करना चाहिए? ये तो उस चीज के बिल्कुल अगेंस्ट है जिस चीज को मैं हमेशा फॉलो करता आया हूँ। मैं हमेशा अपने लोगों को प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ। आखिरकार वो कौन है? तभी किंग मुयर जॉन की तरफ देखते हुए कहती है, वो कौन है? वो लड़की कौन है? मैं उसे क्यों नहीं जानती? और वो जो यान की तरफ देखते हुए पूछती है। तभी जान किंग मुयर की तरफ देखते हुए कहता है, आप उसे जानती हैं, वो क्वीन है जिसका नाम है नानफू। जॉन हेल्पलेस तरीके से कहता है, जो सुनकर किंग मुयर भी अचानक हैरान होते हुए कहती है, क्वीन, एशियन टेम्पल की क्वीन, क्या वास्तव में मेरे पति का अट्रैक्शन इतना बड़ा है कि रॉयल क्वीन भी आपके प्यार में पड़ गई? ऐसा लगता है कि फ्यूचर में तो आपके पास मेरे लिए टाइम ही नहीं होगा। तभी जान कहता वो ऐसा ऐसा नहीं है, रॉयल क्वीन मजाक कर रही है, वो, वो यो हाइनेस की वाइफ है, हमारे साथ तो कुछ भी नहीं होगा, जो जैसा था वैसा ही रहेगा। मैंने मैंने कहा तो है कि मैं मैं फिर से शादी नहीं करूंगा। और ऐसा कहते हुए जान अपनी नाक को टच करते हुए स्माइल करता है, जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है, ये ये सिर्फ इतना है कि क्वीन अभी खतरे में है, अगर हम उसे नहीं बचाएंगे तो ये गलत होगा। हालांकि ताइक्सू काफी स्ट्रांग है, लेकिन मुझे लगता है कि हमारा सेनेक्सी भी इतना वीक नहीं होना चाहिए कि वो अपनी क्वीन को प्रोटेक्ट ना कर सके। इसीलिए अभी हमारा मेन टॉपिक क्वीन को सेव करना है। ऐसा लग रहा था कि जॉन ने अपना मन बना लिया था और वो क्वीन को ताइक्सू को नष्ट करने नहीं देगा, मतलब ताइक्सू वॉरियर्स को क्वीन को मारने नहीं देगा। लेकिन जॉन अब ये समझ नहीं पा रहा था कि क्वीन को पकड़ा कैसे गया, जबकि एशियन डिवाइन रियलम को देखते हुए ऐसा लग रहा था कि उन्हें कोई नुकसान नहीं हुआ था। क्वीन को क्या हुआ, वो कहाँ गई? शायद इसका जवाब जो यान को एशियन डिवाइन रियलम को खोजकर ही हासिल हो सकता था। जॉन तुरंत कैसे एशियन डिवाइन रियलम, हो सकता है कि वो दूसरी जगह पर ट्रांसफर हो गया हो। आखिरकार एशियन डिवाइन रियलम अपने आप में वॉइड में ट्रेवल करता रहता है, उसकी कोई भी कंफर्म लोकेशन नहीं है। साथ ही उसमें खुद को छिपाने की भी स्ट्रेंथ है, इसीलिए उसे ढूंढना भी आसान नहीं, जब तक कि क्वीन गाइडेंस के लिए कुछ नहीं छोड़ती। जिसके बाद जॉन इस स्टार की खोजबीन के लिए अपनी स्पिरिचुअल पावर को पूरी तरीके से छोड़ना शुरू कर देता है। रियल लेवल की स्पिरिचुअल पावर इस प्लेनेट को कवर कर लेती है और जैसा कि जॉन को उम्मीद थी, इस स्टार के अंदर अभी भी एक ब्रेकिंग फॉर्मेशन होती है।
हाव हाव।
ये देखते हुए एक चीज तो कंफर्म थी कि ये क्वीन की ही स्ट्रैटेजी रही होगी और ये टेलीपोर्टेशन फॉर्मेशन शायद उसे पहुंचा दे एशियंट डिवाइन रियलम तक। जिसके बाद जोयान तुरंत ही गोयान को बुलाता है और कहता है, जा, इसकी मरम्मत कर दे। गोयान को यहाँ पे पता है, एकदम बेरोजगार मजदूर जैसा एहसास हो रहा होता है, जैसे वेतन भी नहीं दी जा रही है। वो गुस्से से जान की तरफ देखते हुए कहता, मामू ये तू सही नहीं कर रहा मामू, मामू मैं तेरे को छोड़ के चला जाएगा किसी दिन। लेकिन जैसे ही उसकी नजर जियो यूली पर पड़ती है, गोयान ऐसे गायब होता है जैसे वो कभी दिखाई ही नहीं दिया था। दूसरी तरफ जोयान जिसकी हालत अभी तक ठीक नहीं हुई थी और जियो यूली जिसकी हालत बदतर थी, तो वो दोनों अपनी रिकवरी के लिए पीछे हट गए होते हैं तब तक जब तक गोयान भी उसे फॉर्मेशन को ठीक नहीं कर लेता। हालांकि जो यूली ने लास्ट में जो पावर शो करके दिखाई थी वो बेहद हैरत अंगेज थी, लेकिन जाहिर तौर पर इसका उस पर काफी बुरा इफेक्ट पड़ा था। सत्य इमॉर्टल मॉन्स्टर एशियन वर्ल्ड के जो पचास हजार इमॉर्टल गॉड थे उन सभी ने इस टाइम पे आराम करने और अपनी पावर को रिकवर करने के लिए आसपास के एरिया को ढूंढ लिया होता है। दूसरी तरफ जोयान भी अपने गोल्डन मिस्टीरियस टावर से फोर्टीन फ्लोर से कुछ कुई को निकालकर आसपास फेंक देता है ताकि सभी लोग इस कुई को अब्जॉर्ब करके जल्द से जल्द ठीक हो सकते हैं। और टेन थाउजेंड स्पिरिट सी के अंदर बहुत सारी एनर्जी थी। साथ ही क्योंकि ये स्टार पूरी तरीके से तबाह हो चुका था, इसके अंदर कोई भी कोई और नहीं था, इसीलिए आप अपने आप को ठीक करने के लिए केवल अपनी कोई पावर पर ही भरोसा कर सकते थे। हालांकि जोयान के लिए ये एनर्जी काफी नहीं थी जो उसके कोई और ब्लड को ठीक कर सके, यह केवल टाइम बीतने के साथ ही साथ धीरे धीरे ठीक हो सकता था। दूसरी तरफ हालांकि जोयान ने अपनी लिमिट तक फाइट की थी, लेकिन इससे ओरिजिन गॉड की फिजिकल बॉडी में भी काफी सुधार हुआ था। और अगर ओरिजिन गॉड एंसेस्टर रियलम को तोड़ सकता है अकेले की इंडिविजुअल पावर के साथ, जो यान इसकी बॉडी को ब्रेक थ्रू करके एशियन गॉड लेवल पर पहुंचा देता है, तो फ्यूज होने के बाद इसकी पावर हैरत अंगेज होगी, जिसके बाद जोयान गॉड इमॉर्टल लेवल के वॉरियर के साथ फाइट करने के लिए कुछ हद तक तो श्योर हो सकता है। आखिरकार एंसेस्टर रियलम से एशियंट गॉड लेवल का बैटल लेवल एकदम अलग पावर लेवल था, जाना केवल इसकी फिजिकल पावर, ब्लड पावर, बल्कि इसका कोई और ब्लड भी एकदम अच्छी तरीके से चेंज होकर एक हाई लेवल पर पहुंच जाएगा। साथ ही जब जोयान गॉड इमॉर्टल लेवल को ब्रेक थ्रू कर और इसके बाद वो इस क्लोन बॉडी के साथ फ्यूज होगा, तो जॉन आराम से तीसरे से पांचवें लेवल के ओरिजिन गॉड यानी कि गॉड इमॉर्टल लेवल के वॉरियर के साथ फाइट करने में कैपेबल होगा। बेशक ये केवल जोयान के प्रेजेंट टाइम की नॉलेज और इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग था, क्योंकि कम से कम जू कियांताई के साथ जोयान ने जो फाइट की थी उसमें तो यही साबित हुआ था कि जॉन उसका बाल भी नहीं उखाड़ सकता, यहाँ तक कि जो यूली भी उसे इंजर्ड करने में कैपेबल नहीं थी। जॉन तुरंत कहता है, जू कियांताई, इस ओल्ड मॉन्स्टर के पास बहुत गहरी कैलकुलेशन है, यहाँ तक कि उसके पास मुझे और यूली को जाने देने की भी कैलकुलेशन है। अब यह लगभग निश्चित हो चुका है कि वो पहले से ही मेरी आइडेंटिटी को जानता है, लेकिन वो इस बारे में कंफर्म नहीं है कि मैं ओरिजिन गॉड हूँ, क्लोन हूँ या मैं ही रियल यो हाइनेस हूँ। रेनकार्नेट आई मीन रिकवरी के टाइम पे जॉन इन सभी चीजों को सोच रहा होता है, चाहे वो बैटल की सिचुएशन हो, जू कियांताई की स्ट्रेटजी हो या कुछ और, जॉन को हर एक चीज को जानने की जरूरत थी। साथ ही इस बैटल से जॉन को पता चला था कि पावर में कितना डिफरेंस है, और अगर वो इसी पावर के साथ जू कियांताई के साथ फाइट करता है तो भले ही जू कियांताई जॉन को ना भी मारे तो भी जॉन बैटल में थक जाएगा और आसानी से मारा जाएगा।
भले ही यूली बहुत पावरफुल हो, लेकिन इस फाइट में देखा जा सकता था कि यूली भी जू कियानताई की बराबरी नहीं कर सकती। साथ ही जू कियानताई ने जब तक इन लोगों ने बैटल किया, उसने कभी भी अपनी रियल पावर को तो शो करके दिखाया ही नहीं था, क्योंकि उसका मोटिव सीधे तौर पर इन्हें जाने देने का था। जिसने जोयान को एक चीज तो बता दी थी कि जू कियानताई केवल ताइक्सू का एम्परर बनना चाहता है और क्राउन हासिल करना चाहता है। आखिरकार वो क्राउन और थ्रोन न केवल पोजीशन का मामला था, बल्कि इसमें बहुत कुछ शामिल होगा। हालांकि जॉन अभी भी डिवाइन मॉर्टल लेवल तक या गॉड मॉर्टल लेवल तक नहीं पहुंचा, इसीलिए वो अभी भी ये नहीं जानता। क्राउन और थ्रोन का सीधा मतलब है लक और कल्टीवेशन से। जो कोई भी एम्परर होगा उसे पूरे वर्ल्ड का सपोर्ट और लक मिलेगा जिसे वो रिप्रेजेंट करेगा। आखिरकार ऐसा कोई प्रीसियस कार्ड तो होगा ही जो जू कियानताई इतना ज्यादा एक्साइटेड है। हालांकि उसके कल्टीवेशन ने फिफ्थ लेवल से आगे बढ़ना बंद कर दिया था, वरना वो क्राउन या थ्रोन को हासिल करने में कभी भी इतनी मेहनत नहीं करता। और अब जो कुछ भी वो कर रहा है उसके अपने रीजन और अपने इफेक्ट हैं, लेकिन चाहे कुछ भी हो, यह कुछ हद तक जोयान की मदद जैसा ही था, चाहे ये इंटेंशन वाइज हो या गैर इंटेंशन यानी गैर इरादतन, क्योंकि इसके कारण जोयान अपनी पावर को बढ़ाकर ताइक्सू को हराने में कैपेबल हो सकता है। साथ ही उसे थ्रोन के लिए जू कियानताई अपने दिल में हर एक ड्रॉप के साथ यही चाहता है कि ताइक्सू ये बैटल हार जाए। हालांकि ये बात भी बहुत क्लियर थी कि शायद जो प्रेजेंट टाइम का लीडर है यानी नया किंग जू लॉर्ड, वो अच्छी तरीके से जानता है जू कियानताई के थॉट को, इसीलिए उसने जू कियानताई को बैटल की फर्स्ट रो में भेज दिया था। आखिरकार वो कैसे नहीं जान सकता कि जू कियानताई थ्रोन वापस पाना चाहता है, और क्योंकि जू कियानताई इसमें काफी दिमाग लगा रहा था तो वो इस मामले में जू कियानताई का यूज करना चाहता था। यहाँ तक कि न केवल उसे बल्कि ताइक्सू के पूरे के पूरे सीनियर एल्डर्स और मैनेजमेंट को भी ये पता था कि जू कियानताई उस थ्रोन को वापस पाना चाहता है, लेकिन जू लॉर्ड के अलावा वो ताइक्सू में दूसरा सबसे पावरफुल पर्सन था, इसीलिए भला उसे कौन रोक सकता था। जहां तक जू लॉर्ड की बात है कि उसने जू कियानताई को क्यों नहीं रोका, तो यहाँ तक कि जू कियानताई को उसने इस तरीके के बिहेवियर को करने की इजाजत क्यों दी, तो केवल इसकी एक ही पॉसिबिलिटी है कि जू लॉर्ड बहुत पावरफुल है, इतना पावरफुल कि उसे जू कियानताई से शायद डर ही नहीं लगता और वो जू कियानताई को जो करना है उसे करने देने की इजाजत देता है। हालांकि ये सभी जो यान के अंदाजे थे और फिलहाल ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं थे। जॉन तुरंत ही कहते हैं, मैंने पहले तो सोचा था कि जू कियानताई के साथ जो रिलेशन है वो अनचेंजेबल और एनिमी टाइप होंगे, लेकिन अब ऐसा लगता है कि हम दोस्त भी हैं और दुश्मन भी। जॉन ने अपना हाथ घुमाया होता है और स्पेशल जेड उसके हाथ में दिखाई देती है, जिसके बाद जॉन एक मैसेज भेजता है, ई मुझे लियू से कुछ पूछना है, क्या तुम कांटेक्ट करने में मदद कर सकते हो? सुयू जेड में जैसी जॉन की आवाज जाती है, जल्दी ही ई की आवाज आती है, ठीक है। और इसके बाद हमें पहले से भी पता था कि इन्हें जोयान के कभी भी किसी भी रिक्वेस्ट को इग्नोर नहीं किया, यहाँ तक कि उसने तो अब एहसान का भी जिक्र करना बंद कर दिया था, जिससे जॉन को काफी रिलैक्स महसूस होता था। हालांकि जॉन इसे कभी मिला नहीं था, लेकिन जॉन को पता था कि अगर वो उसे नुकसान पहुंचाना चाहता है तो ई को इतना छिपने छिपाने की जरूरत नहीं होगी। लेकिन जुआन ने अभी भी अपना डर बनाए रखा होता है, उसने ज्यादा कुछ नहीं कहा होता। वो यहाँ पे संयम से बोलता और सावधानी से काम करता है। और जुआन अपने बारे में ज्यादा कुछ ना बताने की पूरी कोशिश करता है, क्योंकि चाहे यह बुरा हो या अच्छा, दिल हमेशा सही कहता है। और जुआन को लग रहा था कि ई अभी भी एक अच्छा पर्सन है। कुछ मोमेंट के बाद सुयू जेट से एक एजियो लाइट निकलती है और जुआन तुरंत ही एक थॉट के साथ अपनी सोल को सुयू जेट के अंदर भेज देता है। जिसके बाद भी लोग तुम लोग को तो पता ही है जुआन के पास कायोस गॉड रियलम का एक्सेस है। तो जोयान पहुंच चुका होता है प्लेटफॉर्म नंबर नाइन पर। इमॉर्टल मॉन्स्टर एसेंट वर्ल्ड में हुई बैठक के बाद अभी भी कुछ टाइम से कोई भी मीटिंग नहीं हुई थी। हालांकि कोई भी इसका रीजन नहीं जानता, लेकिन इस बार ये बैठक एक पर्सनल बैठक थी जिसे जो यान ने बुलाया था, वरना आमतौर पर जो ये प्लेस था यहाँ पे काफी सारी इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज किया जाता था या चीजों को। तभी लियो तुरंत ही कहता है, नंबर नाइन तुम मुझसे क्या चाहते हो? जो क्यांताई लगभग एक ही टाइम पे स्टोन फ्लोर पर दिखाई दिए होते हैं। तभी जान कहता है, मुझे लगता है कि आपने पहले जिस सपोर्ट की बात की थी वो काफी जरूरी है। तभी जू क्यांताई तुरंत ही कहता है, कॉपरेट पहले आपको और मुझे तो मिलना चाहिए ताकि हम इस बारे में बात कर सकें। जू क्यांताई भी इस बात को बिल्कुल भी नहीं छिपाता और सीधे मुद्दे की बात करता है। तभी जान तुरंत ही कहता है, यह सिर्फ एक क्लोन था, मैं इस बार लगभग आपके हाथों में फंस गया था। मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि एक ताइक्सो एंसेस्टर ऐसी छोटी सी फाइट में एक्शन लेगा। क्या तुम वास्तव में इतनी छोटी सी बात पे इंटरेस्ट लेते हो? वैसे मैं सीधे कहता हूँ, आप काफी लॉन्ग टाइम से फिफ्थ लेवल पर हैं, गॉड इमॉर्टल लेवल के, जबकि आपका ताइक्सू मास्टर आपसे कई गुना ज्यादा पावरफुल। अगर आप मेरे साथ कॉपरेट नहीं करते तो क्राउन और थ्रोन पाने की तो बात दूर, आप सिर्फ तोप के चारे के तौर पर इस्तेमाल किए जाएंगे, यहाँ तक कि आप शायद मर भी जाएं। तो क्या आप अभी भी मेरे साथ कॉपरेट नहीं करना चाहते? जब जोयान ने यह बोला होता है तो जान की आवाज़ एकदम शांत होती है, जैसे कि जोयान की पावर चूकियानताई से कई गुना ज्यादा बेहतर हो और इस टाइम पे वो केवल उसे एक सजेशन दे रहा हो। तभी जूकियानताई तुरंत ही कहता है, आपके साथ कॉपरेट करने का रीजन सरल है। आई मीन जान कहता है, आपके साथ कॉपरेट करने का रीजन सरल है, हालांकि आपका ताइक्सू बहुत पावरफुल है और इसमें कोई शक नहीं, लेकिन जो चीज़ रियलिटी में लोगों को डराती है वो आप नहीं बल्कि जू लॉर्ड है। और जब हमारा टारगेट एक ही है तो मैं जू लॉर्ड को खत्म करना चाहता हूँ और तुम ताइक्सू को हासिल करना चाहते हो और ताइक्सू के क्राउन को, तो क्यों ना आपको मेरे साथ कॉपरेट करना चाहिए। जैसे ही जान ने यह कहा होता है, जू क्यांताई थोड़ी देर के लिए चुप हो गया होता है और वो तुरंत ही कहता है, कैसे कॉपरेट करें? तभी जान कहता है, बहुत आसान, बस आपको मुझे एक सटीक इंफॉर्मेशन देनी है, जैसे ताइक्सू की प्रेजेंट टाइम की पावर, उनका बैकअप और सपोर्ट, उनकी स्ट्रेटजी, साथ ही आपको ये फाइट हारनी होगी। जान ने सीधे तौर पर कहा होता, हालांकि शर्तें कठोर थी, लेकिन वो नहीं जानता कि जुआ क्यांताई एग्री हो गया या नहीं, पर जान तुक्का तो मार ही सकता था। जो देखकर जू क्यांताई तुरंत ही कहता है, ठीक है, लेकिन क्या तुम और सेनेक्सी में इतनी पावर है?
जोयान को लगा कि जूकियांताई एक पल के लिए सोचेगा और शायद ना कहेगा, लेकिन उसे उम्मीद नहीं थी कि यह बंदा बिना सोचे समझे एग्री हो गया। मतलब ये तो थ्रोन के लिए अंधा पागल था। तभी जान कहता है, आपको इसके बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं। एक और बात, सेनेक्सी की क्वीन, आपको उसे रिहा करना ही होगा। जोयान ने एकदम सडनली नॉर्मल तरीके से ये बोला होता है और अपने मोटिव को शो किया होता है। तभी जूकियांताई कहता है, मैं सेनेक्सी में अभी अभी आया हूँ, मैं क्वीन के बारे में कुछ नहीं जानता। हालांकि ये खबर अभी तक मुझे नहीं पता, लेकिन मैं वापस जाकर इसके बारे में पता जरूर लगाऊंगा। तभी जॉन कहता है, ठीक है, जितना जल्दी हो सके आप मुझे ये डिटेल दे सकते हैं। जितनी इंफॉर्मेशन जितनी जल्दी मुझे मिलेगी मैं उतनी ही जल्दी आपकी मदद कर पाऊंगा। अब जू कियानताई को जो यान के लिए एक घोड़े घोड़े की तरह माना जा सकता था, जिसके ऊपर बैठकर जो यान लगाने वाला था बाकी सबके। हाँ वही जो सोच रहे हो। तभी जू कियानताई तुरंत ही कहता है, क्या मैं ये पूछ सकता हूँ कि आपकी प्रेजेंट टाइम की ताकत क्या है? तभी जान कहता है, तुम सच में काफ़ी ज़्यादा इगोइस्टिक हो। मैं तुम्हें बता दूं, मैं तुमसे छिप नहीं रहा हूँ। मैं वास्तव में अब तुम्हारी जितना स्ट्रांग तो नहीं हूँ, लेकिन ये केवल कुछ टाइम के लिए है। तुम्हें मेरी आइडेंटिटी का अंदाज़ा लगाना चाहिए था, इसलिए इसमें शक करने की कोई जरूरत नहीं। जहाँ तक रही बात आज की मीटिंग की, तो चलो इसे यहीं ख़त्म करते हैं। मैं तुम्हारी अच्छी खबर का वेट करूँगा। और जान इतना कहता है, और ज़्यादा कहने से क्योंकि वो अपनी इंफॉर्मेशन और पावर को रिवील कर सकता था, इसलिए जोयान जितना कम कहे उतना ही अच्छा। तभी जू क्यानताई तुरंत कहता है, लेकिन मैं। तभी जान कहता है, बस मेरी बात सुनो, पहले हमें वर्चुअल मास्टर से छुटकारा पाना होगा, जो रातों रात नहीं होगा, इसलिए पहले इस समस्या को सॉल्व करते हैं और इसके बारे में बाद में बात करेंगे। वैसे भी अभी मुझे कुछ ज़रूरी काम है, मैं बस गुड न्यूज़ का वेट कर रहा हूँ। और इतना कहने के बाद जो यान बोलना खत्म करता है और जू कियानताई के पूछने से पहले ही कैओस गॉड रियलम को छोड़कर चला जाता है। जिसके बाद बाहर आते ही जान सबसे पहले तो एक लंबी सांस लेता है, क्योंकि पावर कितने बड़े गैप के बाद भी चलो जू कियानताई के साथ वो बात करने में कैपेबल था और सपोर्ट के लिए उसे मनाने में भी, लेकिन जहां तक पावर की बात है तो यह अभी भी काफी बड़ा अंतर था। यह सब करने के बाद जॉन अपनी आंखों को बंद कर लेता है और तुरंत ही अपनी पावर को ठीक करने लगता है। वो नहीं जानता था कि अगली लड़ाई कब सामने आएगी, लेकिन चाहे कुछ भी हो जू कियानताई के साथ वो एक एग्रीमेंट तक तो पहुंच ही गया था। साथ ही जॉन जानता था कि निश्चित तौर पर जू कियानताई नहीं है जो अब ताइक्सू को कंट्रोल करता है, बल्कि ताइक्सू को कंट्रोल करने वाला पर्सन फिलहाल तो कोई और है। इसीलिए जोयान भी आलसी नहीं हो सकता। उसे प्रेजेंट टाइम की सिचुएशन समझने के लिए जल्द से जल्द एशियन गॉड रियलम पर जाना होगा और पता लगाना होगा कि वास्तव में क्या हुआ था, एम्परर तियानजंग कहाँ पर हैं, और यह असंभव है कि क्वीन को किसी ने पकड़ लिया हो। काफी लॉन्ग टाइम के बाद आखिरकार जॉन अपनी आंखों को खोलता है। बॉडी से जोरदार एनर्जी और ब्लड निकल रहा होता है, यानी कि ब्लड सर्कुलेशन हो रहा होता है, क्योंकि जॉन ने अपनी ब्लड एनर्जी को रिकवर कर लिया था। साथ ही इस फाइट में जोयान ने पहली बार super giant origin god body को दो लाख फीट तक पहुंचाया था, जो कि एक हाई लिमिट थी, जिससे जोयान की पावर भी थोड़ी सी बूस्ट हुई थी।
साथ ही लगातार अपनी बॉडी के साइज बदलने और उसकी बैरियर्स को ब्रेक करने के कारण जोयान की फिजिकल बॉडी स्ट्रांग होती जा रही होती है और जो यान की पावर भी। साथ ही जोयान की लेफ्ट आई और राइट आई दोनों में ही दो स्टार साइन हो रहे होते हैं और दोनों में से एक स्टार सह जीवन की पावर थी जो आसपास की एनर्जी को कंट्रोल कर सकती है। जहां तक दूसरे आंख में स्टार की बात थी, जोयान नहीं जानता कि इसकी क्या स्ट्रेंथ है और इस तारे को कैसे यूज किया जाता है। जोयान तुरंत ही कहता क्या मुझे तब तक वेट करना होगा जब तक मेरी physical body ancient god level तक नहीं पहुंच जाती, उसके बाद मैं जान पाऊंगा कि आखिरकार आंख के सेकेंड स्टार का राज क्या है। तो चलो गाइस अब इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि हम क्या होने वाला है। लेकिन क्योंकि अब मुझे एक्सप्लेन करना है सिक्वल ऑफ द बैटल्स, तो btth sequel of the battles के वीडियो में मिलते हैं। वो भी मैं ट्राई करता हूँ जल्द से जल्द बना पाऊँ। तो bye bye, good night three and family.